शनिदेव आपको करोड़पति बना सकते हैं, शनिदेव आपको रोडपति भी बना सकते हैं। इतना ही नहीं, दाने दाने का मोहताज होना ऐसा भी हो सकता है, या आप किसी नगर के अध्यक्ष बन सकते हैं, आपका कोई महल मिल सकता है। तो ऐसे कैसे होता है? इसके कोई नियम है? तो हाँ, नियम अवश्य है। शनिदेव का संबंध हमारे पूर्व जन्म से होता है। पूर्व जन्म के हमारे कुछ कर्म होते हैं, उन पर से इस जन्म की शनिदेव की राशि और स्थान निश्चित होता है। शनिदेव का कुंडली में स्थान और राशि से आपका भविष्य भी निश्चित होता है कि आप वास्तव में कौन बनने वाले हैं। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम ज्योतिष के अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर वार्तालाप करने वाले हैं। वह विषय है शनिदेव बनाएंगे करोड़पति या रोडपति. उतनी शक्ति शनिदेव में निश्चित रूप से होती है, जिस कारण उनके संदर्भ में हमारे समाज में विभिन्न प्रकार की भ्रांतियां फैली हुई है। उन्हें दूर करने के लिए हमने इस विषय का चयन किया है। इसमें मैं आपको शनिदेव, उनके कार्य करने की पद्धति, उनके शुभ अशुभ फलों के संदर्भ में विस्तार से जानकारी देने वाली हूँ। इसीलिए आज के भाग को अंत तक देखना न भूलें। साथ ही ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर भी करें ताकि दूसरों तक पहुंच सके। शनि हमारी कुंडली का अत्यंत महत्वपूर्ण ग्रह होता है। हमारे समाज के शनिदेव को लेकर विभिन्न प्रकार की भ्रांतियां फैली हुई है। शनिदेव का केवल नाम लेने पर ही कई लोग मन में एक प्रकार का भय निर्माण होता है। उसमें भी सबसे पहले साढ़े साती सामने आती है। साढ़े साती लगने के बाद जैसे कोई बड़ा संकट आया है, रोज़ नई परेशानी निर्माण होगी, यह भय मन में उत्पन्न होता है, जिस कारण साढ़े साती शुरू होने से पहले ही लोग बड़े भयभीत हो जाते हैं। सच कहा जाए तो शनिदेव संपूर्ण विश्व के न्यायाधीश हैं, उनमें देने का सामर्थ्य है। शनिदेव जब देने की शुरुआत करते हैं तब आपकी झोली कम पड़ जाती है। वे आपको दोनों हाथों से भरपूर देते हैं, लेकिन उनके अपने कुछ नियम हैं। शनिदेव आपको करोड़पति बना सकते हैं, शनिदेव आपको रोडपति भी बना सकते हैं। इतना ही नहीं, दाने दाने का मोहताज होना ऐसा भी हो सकता है। आप किसी नगर के अध्यक्ष बन सकते हैं, आपको कोई महल मिल सकता है। तो ऐसे कैसे होता है? इसके कोई नियम है? तो हाँ, नियम अवश्य है। शनिदेव का संबंध हमारे पूर्व जन्म से होता है। पूर्व जन्म के हमारे कुछ कर्म होते हैं, उन पर से इस जन्म की शनिदेव की राशि और स्थान निश्चित होता है। शनिदेव का कुंडली में स्थान और राशि से आपका भविष्य भी निश्चित होता है कि आप वास्तव में कौन बनने वाले हैं।
आवश्यक नहीं कि आपको ज्योतिष में कुछ अधिक आता हो, आपने केवल अपनी चंद्र कुंडली सामने लेनी है, जिसे हम राशि कुंडली कहते हैं। कई लोगों को अपनी राशि पता होती है, उस अनुसार आप अपनी राशि कुंडली सामने लें। उसमें आप देख सकते हैं कि कुंडली के अनुसार शनिदेव आपको क्या देने वाले हैं, शनिदेव आपसे क्या कह रहे हैं। इस पद्धति से हर कोई अपनी कुंडली स्वयं पढ़ सकता है, जो अत्यंत सरल है। वास्तव में शनिदेव को समझना भी सरल है, ऐसा हम कह सकते हैं। कुछ राशियों में शनिदेव के अत्यंत सकारात्मक फल प्राप्त होते हैं, तो कुछ राशियों में शनिदेव के नकारात्मक फल प्राप्त होते हैं। संक्षेप में राशि के अनुसार फल देने की दिशा में बदलाव होता है, उसे हम समझने वाले हैं। आपको जीवन में शनिदेव से कब सहयोग मिलेगा, नकारात्मक परिणाम कब मिलेंगे, कब उच्च शिखर पर पहुंचाएंगे और कब नीचे उतारेंगे, इसे आप स्वयं पहचान सकते हैं, क्योंकि वह अत्यंत सरल है। उसे और सरल पद्धति से मैं आपको आज समझाने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले अपनी मूल कुंडली निकालें। कुंडली में जहाँ पर चंद्रमा विराजमान है, वहाँ एक से बारह तक कोई भी अंक लिखा हो सकता है, वह आपकी राशि कुंडली होती है। ज्योतिष में लग्न कुंडली, राशि कुंडली, नवमांश कुंडली ऐसे विभिन्न प्रकार की कुंडलियाँ होती है। लेकिन आज हम जो अध्ययन करने वाले हैं वह मुख्य रूप से राशि कुंडली से करने वाले हैं, क्योंकि ज्योतिष के अनुसार महादशा राशि कुंडली से निश्चित होती है, साढ़े साती भी चंद्र कुंडली अर्थात राशि कुंडली से निश्चित होती है। इतना ही नहीं, शनिदेव की ढैया भी राशि कुंडली से निश्चित होती है। संक्षेप में शनिदेव का सबसे अधिक प्रभाव राशि कुंडली पर होता है, इसलिए ये अध्ययन हम राशि कुंडली से ही करने वाले हैं। आपके पास राशि कुंडली ना हो तो आजकल कई सॉफ्टवेयर, मोबाइल एप्लीकेशन उपलब्ध है, उसे आप डाउनलोड कर लें। उसमें आपकी जन्म तारीख, जन्म समय और जन्म स्थान डालें, वहाँ से आपको आपकी जन्म कुंडली सरलता से मिल सकती है। उसमें से राशि कुंडली का पेज लेकर उसकी प्रिंट आउट निकाल ले, उससे यह अध्ययन करना आपके लिए सरल रहेगा। मुख्य रूप से शनिदेव को समझना सरल रहेगा। शनिदेव संपूर्ण विश्व का न्यायाधीश कहा जाता है, उन्हें कर्म का कारक भी कहा जाता है, लाभ का कारकत्व भी उन्हीं के पास है। ऋषि मुनियों ने कुंडली का निर्माण करते समय उसमें बारह स्थान निर्माण किए। उन बारह स्थानों को उन्होंने सभी ग्रहों में बांट दिए थे। कुंडली के अनुसार हर ग्रह के पास अपने स्थान का स्वामित्व होता है। उस स्थान पर उस ग्रह का साम्राज्य होता है। रवि और चंद्रमा को एक एक स्थान का स्वामित्व दिया गया है। उसके बाद मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि को दो दो स्थान संभालने का काम दिया गया है।
कुंडली की इस रचना को आपने मुख्य रूप से समझना चाहिए। हम प्राकृतिक कुंडली को देखें तो उसमें शनि देव के पास कर्म और लाभ, इन दो महत्वपूर्ण स्थानों का स्वामित्व दिया गया है। इसलिए हम शनिदेव को कर्म अधिपति कहते हैं। मेरे कई वीडियो में आपने ये वाक्य कई बार सुना होगा, वे कर्म अधिपति है, साथ ही वे लाभ अधिपति भी है। आप उचित कर्म करें, उस अनुसार मैं आपको उचित फल प्रदान करूंगा, ऐसा वे सभी को कहते हैं। उस पद्धति से वे आपको फल भी देते हैं। आज आपकी राशि कुंडली देखकर वे आपको कौन से कर्म बताने वाले हैं और किस प्रकार का लाभ देने वाले हैं, ये मैं आपको समझाने वाली हूँ। तो शनिदेव के पास अपनी दो राशियाँ हैं, मकर और कुंभ। इन दो राशियों का स्वामित्व शनिदेव के पास है। उसमें मकर अर्थ तत्व की राशि है तो कुंभ वायु तत्व की राशि है। शनि को वायु तत्व अधिक प्रिय होता है, उसके बाद उन्हें पृथ्वी तत्व पसंद आता है। इसलिए शनिदेव वायु तत्व और पृथ्वी तत्व को अच्छे फल देते हैं। मंगल ग्रह उनका शत्रु माना जाता है। रवि और चंद्रमा की राशियों में भी शनिदेव के अशुभ फल मिलते हैं। सच कहा जाए तो मंगल, रवि, चंद्र, मेष और वृश्चिक यह मंगल ग्रह की राशियाँ, सिंह यह रवि देव की राशि और कर्क यह चंद्रमा की राशि, इन राशियों में शनिदेव नकारात्मक होते हैं। इसके विरुद्ध मकर और कुंभ राशि के शनिदेव सकारात्मक होते हैं। इसके अलावा तुला राशि में उच्च अवस्था को प्राप्त होते हैं, जिस कारण वहाँ उनके अत्यंत सकारात्मक फल प्राप्त होते हैं। वृषभ राशि में शनिदेव के कई बार शुभ फल प्राप्त होते हैं। वास्तव में शुभ फल अधिक प्राप्त होते हैं। मिथुन राशि उनके मित्र ग्रह की राशि अर्थात बुध ग्रह की राशि है, इसलिए उस राशि में भी वे शुभ फल देते हैं। कन्या राशि के लिए शनिदेव कारक है, जिस कारण वहाँ भी उनके शुभ फल प्राप्त होते हैं। संक्षेप में, जैसे मनुष्य वैसे ग्रह, ऐसा हम कह सकते हैं। मनुष्य जब अपने मित्र के घर जाता है तब वह प्रसन्न रहता है, शत्रु के घर दुखी रहता है। वहाँ पर उसे अच्छा नहीं लगता या परेशानी अधिक होती है, जिस कारण वे अच्छा कार्य नहीं कर सकता। यही नियम ग्रहों को भी लागू है। उस अनुसार शनिदेव जब अपनी मकर या कुंभ राशि में होते हैं या अपनी उच्च राशि अर्थात शुक्र की तुला राशि में होते हैं, जो वायु तत्व की राशि है, उस राशि में वे शुभ फल देते हैं। उसके बाद वृषभ, मिथुन और कन्या राशि में भी वे शुभ फल देते हैं। तो अब आपने क्या करना है, सबसे पहले अपनी राशि देखनी है। इन छह राशियों को शनिदेव मूल से रूप से कम से कम नकारात्मक फल देते हैं।
अर्थात आपकी मूल कुंडली में चंद्रमा इन छह राशियों में से किसी भी राशि में हो तो आपको शनिदेव से परेशानी कम होती है। जैसा दो अंक लिखे हुए स्थान में वृषभ राशि आती है, तीन अंक लिखे हुए स्थान में मिथुन राशि आती है, छह अंक लिखे हुए स्थान में कन्या राशि आती है, सात अंक लिखे हुए स्थान में तुला राशि आती है, दस अंक लिखे हुए स्थान में मकर राशि और ग्यारह अंक लिखे हुए स्थान में कुंभ राशि आती है। इन छह में से कहीं भी चंद्रमा हो तो आपको शनिदेव से परेशानी कम होती है। यह पहला और सामान्य नियम है। इसके बाद दूसरा नियम है कि शनिदेव आपके लिए शुभ हो सकते हैं, वे आपको करोड़पति बना सकते हैं, यहाँ तक कि जमीन से उठाकर सफलता की ऊंचाई पर लेकर जा सकते हैं। शनि बड़ा ग्रह है, उन्हें संपूर्ण विश्व का न्यायाधीश कहा जाता है। साथ ही शनिदेव को तीन दृष्टियां होती है। ग्रह की दृष्टि क्या होती है? तो ग्रहों की दृष्टि सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है। जब आपके घर का दरवाज़ा खुला हो लेकिन आपकी नज़र उस पर हो तो चोर अंदर घुस नहीं सकता। आपने कहीं पर वास्तु रखी है, उस पर जब तक आपकी दृष्टि है तब वह वस्तु सुरक्षित रहेगी। किसी चोर की दृष्टि आपके मोबाइल पर है और आपका थोड़ा ध्यान हट जाए तो मोबाइल गायब हो सकता है, क्योंकि वह चोर है और मोबाइल चुराना उसका काम है। संक्षेप में शुभ ग्रह की दृष्टि शुभ और अशुभ ग्रह की दृष्टि अशुभ, इस प्रकार ग्रह की दृष्टि प्रबल होती है। अर्थात शनि जैसा ग्रह जिस घर में विराजमान होता है उस घर का नाश करता है, साथ ही जिस घर पर उसकी दृष्टि होती है उस घर का भी नाश करता है। हमारी कुंडली में कुल बारह घर होते हैं। शनिदेव को तीन दृष्टियां हैं। एक घर में वे स्वयं बैठे होते हैं और तीन घरों पर उनकी दृष्टि होती है। अर्थात कुंडली के बारह घरों में से चार घरों पर उनका प्रभाव एक ही समय पर पड़ता है। तो इन चारों घरों के क्या नकारात्मक प्रभाव प्राप्त होते हैं? तो ऐसा नहीं होता। इसके लिए पहला नियम जो मैंने आपको समझाया कि शनि देव कौन सी राशि में है, ये देखें, उससे आप तय कर सकते हैं कि उनके प्रभाव नकारात्मक है या सकारात्मक है। उससे पहले आपको छह राशियां बताई है, उनमें से किसी भी राशि में चंद्रमा विराजमान है और शनिदेव भी छह में से किसी राशि में है तो वे आपको मूल रूप से सकारात्मक परिणाम देते हैं, क्योंकि स्वराशि के, उच्च राशि के, मूल त्रिकोण राशि के और मित्र ग्रह की राशि के शनिदेव सकारात्मक परिणाम देते हैं, इसलिए वे आपको करोड़पति बना सकते हैं।
इस प्रकार शनिदेव को समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर अवश्य करें ताकि दूसरों तक पहुंच सके। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।